दोस्तो आपका आज जैसा भी है वो आपके past के decisions के कारन है और आपका future कैसा होने ओने वाला है यह आपके आज के decisions के उपे depend करेगा अभी तक कि आपकी life की journey, अभी तक कि आपकी life की कहानी जैसी भी रही है उसके जिम्यदार केवल और केवल आप हो अब चाहो तो इसका blame किसी पे भी दे सकते हो कोई भी reason दे सकते हो मैं गाव में रहता हूँ, हमारे पास पैसे नहीं है internet connection नहीं है अच्छे teachers नहीं मिले, अच्छा guide नहीं मिला अच्छी coaching institute में पढ़ नहीं पाया कोई भी बहाना आप दे सकते हो लेकिन इसके जिम्यदार केवल आप हो अगर सपने आपने देखे हैं अगर सपने आपके हैं तो उसे पूरा करने के लिए मेहनत भी तो आप ही को करना होगा इसके लिए कोई आप मेहनत नहीं करने वाला है देखे अभी आपकी लाइफ जैसी भी रही हो एक बात याद रखना कि हर परिवार में कोई ना कोई एक ऐसा इंसान जन्म लेता है जो अपने परिवार के पूरी किस्मत को भी बदल देता है और वो इंसान आप हो अभी आपकी लाइफ जैसी भी रही हो लेकिन नौकरी मिलने के बाद जब सैलरी मिलने लगेगी ना सैलरी आने लगेगी उसके बाद आपको life बहुत शांदार लगने लगी अभी हो सकता है आप अगर mall में जाते होगे, shopping करने जाते होगे, दुकान वगरा में कोई कपड़ा अगर आपको पसंद भी आ रहा है, कोई dress पसंद भी आ रही है, तो सबसे पहले आप चेक करते होगे कि इसका price कितना है, price tag में क्या लिखा होगा है, लेकिन जब नौकरी लग जाएगी, जब salary आने लगीगी न, उसके बाद जब आपको, जब आप shopping करने और कोई dress आपको पसंद आएगा, तो पहले आप उसकी fitting चेक करोगे, पैसे के बार में नहीं सोचोगे, fitting चेक करोगे, कैसा लग रहा है, मेरे उपर अच्छा लग रहा है, नहीं लग रहा है, अच्छा लगा, आप तुरण purchase कर लोगे, क्योंकि आपको भी पता है, कि अगर पूरे महीने की salary भी मैं उड़ा देता हूँ, फिर भी अगले महीने फिर से account फिल हो जाएगा, आज हो सकता है, आप local brand के जूते पहनते होगे, लेकिन खल, आप Adidas और Nike के नीचे तो बात ही निकलोगे, और ये सब possible तब ही है, जब आप अपने comfort zone से बाहर निकलते हो, लीकि पूरे जिंदिगी को, पूरे life को बरबाद कर देता है, बहुत लोगों की आदत होती है, 8 बजे, 9 बजे उठना सुबह में, लेकिन अगर आप, और इसका reason यही है कि comfort आपको चाहिए, आपको comfortable आप रहना चाहते हो, सुकून चाहिए, लेकिन या जब तक नौकरी नहीं मिल जाती है, सुकून मिली नहीं सकता है, क्योंकि अगर आप सुव भी रहे हो, जब आप 8 बजे उठते हो, 9 बजे उठते हो, तो आपको एक गिल्ट फिल अपने अंदर जरू फिल होती होगी, कि आर सुबह पांच बजे उड़ी आता, छे बजे उड़ी आता, कितनी के लिए, लेकिन देखें, हर किसी के लिए ये पॉसिबल नहीं है, और इसलिए जो सक्सेस रेट होता है, वो इतना कम होता है, आप हमेसा सोचते हो, कि यार इतने कम लोग क्यों सेलेक्शन ले पाते हैं, इतना कम परसेंटेज क्यों होता है सेलेक्शन का, उसका रीजन यही है कि मात्र एक परसेंट लोग ही है जो अपने उपर वर्क करते हैं कमफर्ट जोन से बहा निकल पाते हैं आपको अगर यह बात समझ में आ रही है अगर आप जाग चुके हो तो कमेंड में गुड मॉर्निंग लिख देना